जय हिंद दोस्तों, A to Z live growing India में आपका स्वागत है। तो चलते हैं, आज जो नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल रहा है, आपके पास अतुल प्रसाद का भी आया है, सारा इसमें नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा और डिटेल में हम इसको जानने की कोशिश करेंगे। आज जो टोटल इनका वीडियोज मैंने देखा है लगभग आधा घंटे के ऊपर से, और इस सारा चीज़ मैंने इस पर आपको मैंने बना कर रखा है। तो क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या इन्होंने आज अपडेट दिया है, सारा आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। वन टू फाइव वाले के लिए, नाइन से टेन वाले के लिए और अलेवन से ट्वेल्व वाले के लिए सबका नोटिफिकेशन बताऊंगा और क्या क्या चीज़ें चेंजेज आए, क्या बदलाव आए, क्वेश्चन पैटर्न में चेंजेज आई है और एज रिलैक्सेशन मिला है और क्या क्या चीज़ें सारी चीज़ें देखते हैं। तो लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट्स ये आपको देखने को मिलेगा जो कि बीपीएस, BPSC के चेयरमैन है उनके द्वारा बताया गया है। तो पहला आपको जो चेंजेज है आपको नोटिफिकेशन में, विज्ञापन में, आपको विज्ञापन जो बताया जा रहा है आज उनके और शिक्षा विभाग जो बिहार के हैं दोनों तरफ से जो वार्तालाप हुई है तो डिस्कशंस हुआ है, फाइनली ये कंक्लूजन निकला है कि लास्ट कल तक यानी इकतीस मई दो हज़ार तेईस तक, कल तक मैक्सिमम चांसेज है कि नोटिफिकेशन यानी विज्ञापन आपको देखने को मिल जाएगा। ये मैक्सिमम एक जो सबसे ज़्यादा डिमांडेड टॉपिक था सभी लोग की तरफ से, जो एजुकेटेड नियोजित है या फिर न्यू हायर्ड है उन लोगों की तरफ से कि जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन निकले और उसमें क्या क्या चीज़ें चेंजेस है तो आपको ये कल देखने को आपको मिल जाएगा मैक्सिमम, ये उनके द्वारा बताया गया वक्तव्य। सेकेंड जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गई है, सबसे ज़्यादा डाउट इसी पर है, सबसे ज़्यादा लोगों का क्वेश्चन इसी पर है, अगर सभी लोगों ने इसी पर क्वेश्चन अराइज किया है वो है आपका सिलेबस पर। सिलेबस कोई भी डिफाइन नहीं है, फिर से वो बताया है। सिलेबस आपका हिंदी और इंग्लिश जो है क्वालिफाइंग नेचर है, जिस जो उनका वक्तव्य है सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर है, तो इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, इस पर सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। जैसे हिंदी है या उर्दू है तो ये आपका हंड्रेड नंबर का रहेगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं किया गया है, उसमें उतना ही टाइम यानी हंड्रेड रहेगा, हंड्रेड क्वेश्चन का और एक सौ बीस मिनट आपको टाइम मिलेगा, दो घंटे का, टू आवर्स का, ठीक है। चेंजेज आपको मिला है पेपर टू में, पेपर टू में पेपर टू में देखने को मिला है जो पहले एक सौ पचास क्वेश्चन बताया गया BPSC के द्वारा हम लेंगे, लेकिन अब वो नहीं, इसको कट कर दिया गया है। अब एक सौ बीस नंबर का होगा, एक सौ बीस नंबर, एक सौ बीस क्वेश्चन एक सौ बीस नंबर का होगा। मेन पेपर जो होगा इसी बेसिस पर आपका निर्धारित किया जाएगा कि आप टीचर बनने वाले हो या नहीं। ये एक लाख सत्तर हज़ार जो वैकेंसी है, एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ में आपका नंबर आ रहा है या नहीं, ठीक है। तो इस तरह से आप ध्यान दीजिएगा। वन टू फाइव में आपका अस्सी क्वेश्चन, ये सारी चीज़ें एक सौ बीस आपका रहेगा। नाइन में चेंजेज आया है नाइन से टेन और अलेवन से ट्वेल्व वाले के लिए। तो जो मेन पेपर जिसमें आपने स्टेट पास किया है उससे आपका अस्सी क्वेश्चन रहेगा। स्टेट आपने जिस पेपर में आपने पास किया उससे अस्सी क्वेश्चन रहेगा और बाकी का चालीस क्वेश्चन आपका जनरल नॉलेज और जनरल साइंस या से आपका क्वेश्चन रहेगा।
सेम अलेवन से ट्वेल्व वाले के लिए भी आपको नहीं स्टेट अगर मान लीजिए आपने मैथ से पास किया है तो मैथ से आपका अस्सी क्वेश्चन रहेगा, या साइंस है साइंस से अस्सी क्वेश्चन रहेगा, बाकी जी के जी एस आपका फोर्टी क्वेश्चन यहाँ से आपको रहेगा। ये सिलेबस मेन डिस्कस करना टॉपिक था, ज़्यादा ज़्यादा इस पर बातें हुई, इस पर क्वेश्चन अराइज भी किया गया, तो ये सारी चीज़ें आपका रहेगा। और नेक्स्ट जो बातें हैं, हाँ, उसी में जैसे कि एग्जांपल देखिए, स्टेट पास अगर कॉमर्स से किया है, कॉमर्स में तीन टॉपिक आ जाता है, एक अकाउंटेंट आ जाता है, बिजनेस आ जाता है, और थर्ड है आपका एंटरप्रेन्योर्स। इन तीनों में से कोई एक टॉपिक्स पर आपका आएगा। और थर्ड आपको जो फोर्थ डिस्कशंस हुआ है वो है इम्पोर्टेंट डेट, डेट के बारे में, यानी कि जो डेट हम एज रिलैक्सेशन जिसमें मिल रही थी, एज रिलैक्सेशन एक अगस्त, एज रिलैक्सेशन एक अगस्त 2023 के बेसिस पर अब काउंट हो रही थी, अब वो होगी आपका मिला है इकतीस दिन का एक्स्ट्रा, यानी तीस दिन का एक्स्ट्रा आपको इसके बेसिस पर आपका एज रिलैक्सेशन की बात हो या फिर आपके डॉक्यूमेंटेशन की बात हो, इवन अपीयरिंग स्टूडेंट्स जो हैं इक्कीस से तेईस वाले, अगर उन्होंने एग्जामिनेशन नहीं दिया है या इन, इनका अभी एडमिट कार्ड जारी हो चुका है बट एग्जामिनेशन नहीं आया या रिजल्ट नहीं आया है, एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुआ है, एग्ज़ाम नहीं हुआ है या फिर अभी आपके पास रिजल्ट नहीं है, तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। लेकिन उन लोगों के लिए थोड़ा दिक्कत होगा जो चार साल से प्रिपरेशन कर रहे हैं दो हज़ार उन्नीस से अभी तक का, उसमें आपको कंपटीशन ज़्यादा देखने को मिलेगा, इन लोगों से आपको फाइट करना पड़ेगा। नेक्स्ट बातें करें हम अपीयरिंग कैंडिडेट के बारे में, मैंने बता दिया इकतीस आठ दो हज़ार तेईस के बेसिस पर परीक्षा अगर हो गई हो तो, अगर परीक्षा हो गई हो रिजल्ट बाद में भी आए तो चलेगा, यानी ये भी अगर परीक्षा हो गई हो या परीक्षा होने वाली हो, हो सकता है कि क्योंकि एग्जाम्पल अगर आप ले लीजिए बीएड पटना वाले अभी तक एग्जामिनेशन का नहीं हुआ है, आने वाले पंद्रह बीस दिन में या फिर महीने दो महीने में आपका एग्जामिनेशन होगा, आप भी अप्लाई कर सकते हैं। इक्कीस से तेईस वाले अप्लाई कर पाएंगे। और एडमिट कार्ड या डॉक्यूमेंटेशन, जैसे आपको जब डॉक्यूमेंटेशन हो गया तो आपको उस टाइम एडमिट कार्ड और रिजल्ट आपको दिखाना पड़ेगा, ये आपका डॉक्यूमेंटेशन के टाइम आपको शो करना पड़ेगा। नेक्स्ट है बीएड वाले, जैसे कि बीएड पटना या टाइम जो बताया गया दो से तीन वाले, इस पर दो से तीन महीने उन्होंने बा, बातें की है। कई लोगों का कहना है और एक ऑप्शन आती है कि बिहार का जो चलन आ चुकी है बिहार के टीचर्स का, कि आज उन्नीस में निकाला है तो बीस इक्कीस में जाकर के भर्ती को पूर्ण फुलफिल कर पाते हैं, भर्ती को पूर्ण रूप से उनको कैंडिडेट को ज्वाइनिंग मिल पाता है। रीजन कि चार से पाँच साल तक खींच जाती है, तो उस पर उन्होंने अपनी बातें रखी। उनको कहना था कि नहीं, BPSC जैसे कि कैंडिडेट जो हर साल एग्जामिनेशन लिए रही है, उनका छः से सात लाख अगर अप्लाई यहाँ करते हैं तो सभी लोगों का अप्लीकेशन सभी लोग का पेपर चेक होता है, पीटी का भी होता है, मेंस का जो क्वालिफाई करते हैं उनका भी होता है और फिर इंटरव्यू के लिए भी होता है। तो वो दो से तीन महीने छः महीने में मैक्सिमम वो क्वालिफाई कर देते हैं, उन लोगों का पेपर चेक होती है। तो नो डाउट इसमें भी आपका होगा। और जितने कैंडिडेट हैं, जितने एप्लीकेंट हैं, यानी कि जितनी वैकेंसी है एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ साठ इकसठ हैं, तो उन लोगों को क्वालिफाई कर दिया जाएगा। इसमें BPSC का जितने भी होते थे, ये एक हज़ार के आसपास सीट होता है या दो हज़ार होता है, वन के होता है या आठ सौ नौ सौ, तो उतने लोग को क्वालिफाई यहाँ कर दिया जाता है। तो उनका कहना है कि नहीं, इसमें आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रखना है कि ये वैकेंसी बहुत लंबी चलेगी, छः महीना मैक्सिमम आपको यहाँ से टाइम दिया गया, दो से तीन महीना में इस भर्ती को भर लिया जाएगा, यानी नवंबर दिसंबर तक आपको फुलफिल कर लिया जाएगा, ये उनका कहना है। ये और ये एप्लीकेशन जो आपका लिया जाएगा ऑनलाइन फॉर्म के बेसिस पर लिया जाएगा, यानी ऑनलाइन एप्लीकेशन करना होगा। नेक्स्ट वीडियो देखिएगा, नेक्स्ट थोड़ा सा और रुकेगा क्योंकि मैं डॉक्यूमेंटेशन के बारे में बताऊंगा क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको नीडेड है, तो ठीक है। इसमें आपको सारा ऑनलाइन फॉर्म में भरा जाएगा, लेकिन एग्जामिनेशन आपका ऑफलाइन होगा, एग्जामिनेशन आपका ऑफलाइन होगा, ये ध्यान दीजिएगा। पेपर वन और टू आपको बता दिया गया है, पेपर वन क्वालिफाइंग नेचर है, उसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, उसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, उसमें निगेटिव नहीं है तो आप सारे क्वेश्चन लगा के आइएगा, वो हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा एक सौ बीस मिनट में। सेकंड पेपर आपका निगेटिव रहेगा, उसमें बताया जा रहा है पेपर में आपको पॉइंट टू फाइव आपको मार्क्स डिडक्ट हो गए, ये आपका यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका निगेटिव मार्किंग कटेगा, यानी चार क्वेश्चन आपने गलत किया, चार क्वेश्चन तो एक नंबर आपका कट जाएगा, ठीक है। चार क्वेश्चन आपने गलत किया तो आपके एक नंबर कट जाएंगे, इस बेसिस पर आपका रहेगा। अब बातें करते हैं डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए जब आप अप्लाई करते हैं, अप्लाई करने के लिए जाएंगे तो इन डॉक्यूमेंट्स को आपके पास अभी होना ज़रूरी है। ये नहीं कि अभी अप्लाई कर देते हैं, मैं ई डब्ल्यू एस में हूँ, इस पर ज़्यादा बात की है, ई डब्ल्यू एस में हूँ और डॉक्यूमेंटेशन के पास आपके पास ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट नहीं मिल पाया किसी रीजन से, या आप नहीं, नहीं बना पाए, तो आपकी पात्रता है वो रद्द कर दी जाएगी। और सेकेंड चीज़ आप पर हो सकता है कार्रवाई भी की जाएगी और या आपको ब्लैक लिस्ट भी कर दिया जाएगा, ब्लैक लिस्ट भी कर दिया जाएगा। तो इस पर ध्यान दीजिएगा, आपको अप्लाई करने के टाइम पर ही ई डब्ल्यू एस है, अगर आप इसमें हैं तो आपको सर्टिफिकेट ई डब्ल्यू एस का आपको डालना पड़ेगा, एप्लीकेशन के टाइम में आपको ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट डालना पड़ेगा। या डोमिसाइल है, सेकंड चीज़ है, डोमिसाइल पर बात की है, डोमिसाइल यानी आवासीय, जो आवासीय प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र आपको बिहार के निवासी जो वही लोग फुल फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो आपके पास इसका भी प्रमाण पत्र होना चाहिए, इसका प्रमाण पत्र है तो ये अप्लाई कीजिएगा। ये नहीं कि मैं बिहार के निवासी हूँ और मैं रह रहा हूँ यू, यूपी में, एमपी में या दिल्ली में, आपके पास आवास प्रमाण पत्र नहीं है तो अप्लाई नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट है ओबीसी, ओबीसी में दो आ जाते हैं, क्रीमी या नॉन क्रीमी लेयर। इसके जाति प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। ये नहीं कि आज नॉन क्रीमी लेयर में है, क्रीमी लेयर में है और आप बाद में डॉक्यूमेंटेशन नहीं दे पा रहे हैं। आपके पास डॉक्यूमेंट है तो ही फुलफिल कीजिएगा, अदरवाइज आपकी पात्रता रद्द कर दी जाएगी। उनका सीधा है। और फोर्थ है जो उनको बात की है वो फ्रीडम फाइटर वाले के पास, ये भी आपके पास प्रमाण पत्र है, यानी कि सर्टिफिकेट आपके पास है तो अप्लाई करिएगा। इस पर सारी चीज़ें ये डिस्कस की हैं। इसके रिगार्डिंग सर्टिफिकेट है तो ही अप्लाई करें, ये उनका सीधा स्टेटमेंट है। और डॉक्यूमेंटेशन के बाद वो सारे प्रमाण पत्र को आपको जो अभी अप्लाई करने का टाइम आप अपने सर्टिफिकेट को इंस्टॉल करेंगे, यानी वहाँ डालेंगे, जिस तरह से आपको फ़ोटो अपलोड कीजिएगा, ये सारे डॉक्यूमेंट्स भी आपको अपलोड करना होगा। और उसी समय आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, आपको जब डॉक्यूमेंटेशन होगा, आप क्वालिफाई करने के बाद पीटी या और पेपर टू क्वालिफाई करने के बाद, तो ये सारी चीज़ को आपको वो वेरीफाई करेंगे, फिर आपकी ज्वाइनिंग लेटर आपको मिलेगा। इस तरह से इनका कहना था। ये सारी चीज़ें मैंने विस्तार से मैंने बताने की कोशिश किया। इसके रिगार्डिंग और भी कुछ नहीं बताया गया है। अगर कोई भी क्वेश्चन और भी रह जाता है इसके अलावा, कोई भी डाउट आपके पास है तो आप बता सकते हैं। एक चीज़ और मैं बता देता हूँ आपको, बी टेक सी टेट मैंने कई वीडियो इस पर भी बताया है, बी टेक और कई लोग मना कर रहे हैं, बी यानी बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग या बी सी ए या B B A, computer science से अगर आप हैं तो वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थैंक यू सो मच. अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। इससे रिगार्डिंग आपको कोई क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं, पूरा आप सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप नाइन से टेन वाले या फिर अलेवन से ट्वेल्व वाले में भी अप्लाई कर सकते हैं, जहाँ जहाँ कंप्यूटर की वैकेंसी है। Thank you so much.